नमस्कार दोस्तों ये सबी फ्लोरिंग टेक्निकल प्याप्रेश वागते हैं मैं हूँ राकेश कमोक दोस्तों मैं आज वेबर शेट टाइल एडेशु के बारे में पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ तो प्लीज आप इस वीडियो को पूरा देखे विर्कुल भी स्कीप कीजिए अच्छा लगी तो लाइक और शेर जरूर करना यह हैं मेड इन फ्रांस की कंपनी है वेबर की इस्तापना 2005 में 100% पार्टनर्शिफ के साथ में इंडिया में सेंट गोबिन के साथ में हुई थी इसलिए वेबर टाइल एडेशु 2005 से इंडिया में केमेंगल का निर् वहे के उपर हैवी ट्राफिक वाइब्रेट एरिया जिप्सम बोड़ मेटल सीट एलिमनियम पैनल ग्लास सिमेंट सीट और प्लाइवड के उपर विशेस प्रकार से टैल्स मार्बल ग्रनेट नेच्वरल इस्टोन वाल क्लाडिंग इस्टोन मोजाइक सेरामिक टैल्स इते खरणने में उप्योग होता है यह हम बहुती मजबूती के साथ में पकड़ता है इसमें बहुती ताकत रहते है और यह इसतीरता बनाए रखता है वेबरेडेशीव के नाम और कौन सा केमिकल कहां उच होता है मैं अभी डिटेल्स से बतने वाला हूं बहुती शरिल तर कलर काता है 20 और 40 kg की पेकिंग में आता है इसमें हम सेरामिक टाइल्स लगा सकते हैं दिवार के उपर और इसमाल साइज का विट्रिफाइट टाइल्स फ्लोरिंग में लगा सकते हैं अंदर की तरफ वेबर सेट क्लाशिक यह भी ग्रे कलर काता है 20 kg पेकिंग में आता है इसमे दिवार के उपर विट्रफार टैल्स लगा सकते हैं जैसे कि 2Y2 का 2Y4 का और बड़ा साइज का फ्लोरिंग में भी टैल्स लगा सकते हैं अभी नेक्स्ट ग्रेड है वेबर शेट 9 यह ग्रेड और वाइट कलर में आता है 20 और 40 kg की पेकिंग में आता है इस ग्रेड से दिवार पमदर के उपर 2 foot 4,3 foot 6 fit अलाडिंग लगा सकते हैं और बाड़ा बड़ा टैल्स भी लगा सकते हैं बड़ा बड़ा दो तीन फिट वाई शे फिट का चार फिट वाई आठ फिर का और गरनेट मार्वल लगा सकते हैं नेक्स्ट है वेबर्शेट फ्लस वाइट यहां वाईट कलर में आता है 20 किलो कि पेकिंग में आता है इससे बड़ा वीटर फैट टैल्स सेरामिक टैल्स ग्लास मोजाइक टैल्स नेचरल स्टोन और डोर विंडो इससे लगा सकते हैं नेक्स्ट आता है वेबर्शेट ग्लास मोजाइक यहां 20 किलो की पेकिंग में आता है यहां विशेश प्रकार से स्विमिंग पूल में टैल्स लगाने के लिए उप्योग आता है और इससे ग्लास मोजाइक टैल्स भी लगा सकते हैं क्लाडिंग इस्टोन ग्रिनेट लगा सकते हैं और फ्लोरिंग में जहां पे धूप रहता है वहां पे जैसे की छत के उपर बालकुने में ऐसा सेरामिक और वीटरफाइट टैल्स लगा सकते हैं नेक्स्ट यहाँ बीश की पेकिंग में आता है अपने वहां को बहुत अर्जेंट काम करनेगे में जहां सकते हैं और बाहर के लिए कहीं पर भी लगा सकते हैं इसको ज्यादेतर वाइबरेट ऐरिये के लियो उप्योग में लिया जता है जैसे कि railway station में, railway line के नजदिक घरों में, commercial area में, घर में, जहां पर lift हो, lift के elevation में इसको ज़्याद दर काम में लिया जाता है Next है, Weber Set Ultra, यह है A और B पार्ट में आता है, hardner और resin अलग लगाता है इसमें 16 kg का powder और 5 लेटर का liquid आता है, जिससे बड़े-बड़े heavy piece लगा सकते हैं, Italian marble, बड़े-बड़े granite की sheet, अंदर और बाहर, कहीं पर भी बड़े-बड़े sheet लगा सकते हैं Next है, Fixed Drywall, यह है एक अनुपार 3 में आता है, जिससे कि 5 kg hardner, 15 kg resin, ऐसा टोटल मिलाके 20 kg का paking हो गया यह है विशेज प्रकार से, Seement Sheet और Plywood के लिए उपयोगी है, जैसे कि Plywood के टपके के उपर अपने को grenade लगाने करहे हैं, या भी प्लावूड के counter के उपर, या फिर Plywood के wall के उपर अपने को grenade या marvel या ties लगाने करहे हैं, तो उसके लिए विशेज प्रकार से, Fixed Drywall आऋ नेक्स्ट है इपॉक्षी एडेशिव यहें एक अनुपार चार में आता है जैसे कि पांच किलो हाडनर 22 किलो रेजिन यहें चोट और भी छोटे पेकिंग में भी आता है यहें विशेज रूप से हाई ट्राफिक जिप्सम बोड मेटल सीट एलुमिनम पेनल गलास प्लाइव चार के लिए भूवती उपयोगी है इस से अपन सिलिंग के उपर खत्र भी लगा सकते हैं भूवती एडिशिव है दोस्तों अभी तक जितने भी ग्रेत वह टैस मार्बल ग्रनेट फिटिंग करने के ग्रेट अभी नेक्स्ट है टैल उपक्सी ग्रापिंग यहां टाइल्स तब त cables connection करके 것도 18-00 में एक व्विशित हो रहता है तो जौन दोनों को मिक्स करके उस चाइन ब्रा जाता है यह अंदर बाहर के लिए दोनों के लिए उपल की है सते हैं आई से बूर 1991 सब्सक्ब्स गिंग एकूट निल्म में फॉर्टी ही कलर एविलेबल में पॉट्सी में बाघा मैं अविलेबल हैं दोस्तों टाइल टायम्षी ग्राउट में इपाक्षी ग्लिटर ले आते हैं एक शुझेर टीन कणर अविलेबल है सिल्वर, copper और golden यह तीनो कलर radymix आते हैं जब अपने को भरने का रहता है तो यह रेड़ी मीक्स है भर सकते हैं weber के grouting भी मिलते हैं जहां अपने को joint चिपका की लगाते हैं जिसमें space नहीं रहते है जिसकी grouting और flooring की tiles में दिवार की tiles में जहां अपने को grouting रहता है तो ग्राउटिंग भी कर सकते हैं इसमें सभी कलर अवेलेबल है इसके अलाव सीमेंट टोनिक भी आता है जिसको एडेश्यू महंगा लगता है यूज नहीं कर पाता है जैसे कि अपार्मेंटों में कमर्सियल एरिये में उस जगह है सीमें टोनिक यूज कर सकते हैं 20 में 300 ग्राम टोनिक डालते हैं और उसको 50 किलो के एक बेक सीमेंट में मिक्स करके उसको फ्लोरिंग का टैल्स लगा सकते हैं वह बहुत ही मजबूत रहती है एक्स्ट्रा बॉंडिंग होती है और उसका फ्लोरिंग का कवरेज भी जाता मिलता है इसके लाव भी वेबर में ब लग लग जगह के लिए बहुत सरे केमिकल मिलते हैं बहुत बड़ा कमपनी है और एडवांस टेक्निक के मिलते रहेंगे धन्यवाद दोस्तों अगर आपको हमारे यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कीजिए और सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब जरूर करें और आप हमार को कॉमेंट करके जरूर बताइए कि यह वीडियो कैसा लगा अभी तक आपने वेबर टैल एड़ेश्यू को यूज नहीं तो एक बार जरूर करके देखें दूसरों को बाइड़ी दीजिए और दोस्तों कुछ भी अगर मेरे से कुछ गल्पी हो तो छोटा भाई समझ कि माफ कीजिए धन्यवाद जैहिन जैवार्त गुंदे मात्रम